Hello friend, welcome back to my channel Madhuri kitchen blog. Friend, आज हम बनाने जा रहे हैं नाश्ते में उबले आलू और काले चने का जो है स्नैक्स। इसको आप कटलेट भी बोल सकते हैं। उबला हुआ हम ले लेंगे चना और उबला आलू, इसको मैश कर लेंगे। हरी मिर्च ले लेंगे, धनिया पत्ता, प्याज ले, आप चाहे तो कुछ वेजिटेबल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब सबको हम अच्छे से एक में डाल के मिक्स कर लेंगे। और काफ़ी ये क्रिस्प बना हुआ था कटलेट हमारा। आप भी इस तरह से बनाइएगा, चटपटा नाश्ता और चाय के साथ इंजॉय करिएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देंगे या जीरा ही डाल दें आप साबुत। नमक ऐड कर देंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे एक अच्छा सा चटपटा फ्लेवर लाने के लिए। आप चाहें तो थोड़ा सा अमचूर पाउडर या नींबू भी इसमें डाल सकते हैं, निचोड़ सकते हैं। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से हम इसको मिक्स कर चुके हैं। अब हम लेंगे कॉर्नफ्लोर या अरारोट और इसको हम अच्छे से एक बाउल में निकाल लेंगे। इसको हम बिल्कुल ही पानी डाल के घोल नहीं बनाएंगे। इधर हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है। अब इसको हम सूखे ही हथेली पे थोड़ा सा तेल लगा लगा के हम इसको कटलेट का शेप देंगे। आप चाहे तो गोल शेप दें या चौकोर, जैसा भी आपको शेप देना हो दे सकते हैं। वॉवेल शेप, कोई भी शेप दे सकते हैं। और इस तरह से बना के और इसे हम अच्छे से डीप कर लेंगे कॉर्नफ्लोर आटा में। इस टिक्कियाँ बना के हम रख लेंगे पहले, उसके बाद हम डीप कर लेंगे और हम चलते हैं फ्राई करने। गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे। टिक्की हमने इसमें डाल दिया है। अब इसे हम नीचे से सिकने देंगे। अब हम इसे पलट देंगे। गैस की फ्लेम हाई ही रखेंगे हम। इसको पलट देंगे। जब थोड़ा सा ऊपर से क्रिस्प हो जाए तब इसे गैस की फ्लेम हम सिम करेंगे और इसे हम दो तीन मिनट अच्छे से कुरकुरा होने तक पकने देंगे। बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी है ये नाश्ता। आप कभी भी इसे बना के कोई भी आपके यहाँ गेस्ट आ जाए या अपने ही खाना हो, कुछ ना समझ में आए तो इस तरह से बना के एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। ये देखिए हमारे अच्छे से कटलेट्स बन के तैयार हो गए हैं। I hope हमारी वीडियो आपको पसंद ज़रूर आए होगी। पसंद ज़रूर आएगी तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और साथ में हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you all of guys.